हेलो दोस्तो पूर्णिया के साथ पूरे सीमानचल के लिए बहुती वरी खुसी की ख़वर है क्योंकि पूर्णिया से पटना के बीच बिहार का पहला गिरीन फिल एक्सेस कंट्रूल एक्सप्रेसवे बनने जा रहा है जिसके बनने से सीमानचल वासी असानी से चंद घंटो में ही पूर्णिया से पटना पहुँच सकते हैं तो दोस्तो चलिए जानते हैं डीटेल से कि कब तक बन के तयार होगा ये एक्सप्रेसवे कहां कहां से गुजरेगा ये एक्सप्रेसवे और कितना समय लगेगा पटना से पूर्णिया पहुचने में इस एक्सप्रेसवे के द्वारा लेकिन दोस्तो वीडियो मागे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो का लाइकर चैनल को सस्क्राइब कर दिजेगा दोस्तो पतना पूर्निया गिरिनफील एक्स्परेसway के लिए DPR की अनुमती मिल गई है ये बिहार का अपना पहला गिरिनफील एक्सेस कंड्रोल एक्सपरेसway बनेगा जिसके लिए मंतराले ने अजन्सी भी तै कर लिया है इसका मतलब इसका निर्मान कर अब तेजी से शुरू हो जाएगा ये एक्सप्रेस वे पटना के कच्ची दरगा विदूपूर पूल से शुरू होगी और भाया समस्ती पूर दर्सिं सराय रोसरा सहरसा सिम्री वक्तियार पूर उदा के सुन गंज होते हुए पूर्निया तक जाएगी बात करें अभी पटना से पूर्निया की रूट की तो अभी पटना से पूर्निया जाने के लिए दो रूट है जिसमें पहला रूट है भाया मुझाफर, पूर्भंगा, सुपोल, फॉर्विस, गंज होते हुए लगवग 8 घंटे में पूर्णिया पहुचा जा सकता है वहीं दूसरा रूट है पटना से भाया मुकामा, बेगु, सराय खगर या नवगच्या होते हुए लगव 7 घंटे में पूर्णिया पहुच सकते हैं वहीं बात करें इस नए बनने वाले गिरीन फिल एक्स्प्रेसवे की तो इस से आप महल 3-4 घंटे में ही पटना से पूर्णिया पहुच सकते हैं ये एक्स्प्रेसवे 215 किलो मीटर लंबा बनाया जाएगा और इसके कम्प्लीट होने की एक्सप्रेसवे की फैसिलिटी की तो इस एक्सेस कंट्रोल बनाया जा रहा है जिसका मतलब है इसके पूरे रोड में सिर्क 2 या 3 जगही एंट्री और जिप पॉइंट होगा यानि की पटना से पूर्णिया के बीच में इस एक्सप्रेसवे पे आप कहीं एक या दो जगही एंट्री कर सकते हैं या फिर बाहर निकल सकते हैं दोस्तो इस एक्सप्रेसवे के बनने के बाद पूर्ण मध बिहार यानि की सिमांचल कोशी मिथलांचल वालों का पटना पुहँचना आसान और सुधा जनक हो जाएगा तो दोस्तो आप क्या क्या सोचना है इस Expressway के बारे में इसके रूट में कुछ बदलाव भी होना चाहिए या नहीं आप इससे पहले कौन-कौन से रूट से ट्रेवल किये हैं पतना से पुर्णिया के बीच में कोईन वोक्स में जरूर बताएगा तो दोस्तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद